अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे और उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोगों ने देखे होंगे तो आप सभी को मालूम होगा कि आपकी परीक्षाओं में राष्ट्रीय खेल दिवस हो या फिर अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस हो, उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हमेशा आते रहते हैं। तो आज हम लोग इस क्लास में अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस हो फिर चाहे राष्ट्रीय खेल दिवस हो, दोनों के बारे में विस्तार से बात करेंगे। और जो हमारा राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर मनाया जाता है, तो मेजर ध्यानचंद के बारे में भी हम लोग कुछ बातें करेंगे। और आप सभी जानते हैं कि हॉकी का जादूगर भी आप लोगों ने कहते हैं, और उनके बारे में एक कहानी है और ये सच्चाई भी है। कहते हैं कि जिस तरह से वो हॉकी खेलते थे, तो आप देखेंगे कि एक बार उनकी हॉकी को तोड़कर देखा गया था कि इसमें कहीं कोई, आप देखिए कि बॉल जिस तरह से चिपक जाती है उससे कुछ इसमें लगा हो तो नहीं है, तो गलतफहमी दूर की गई थी। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और एशिया में आप देखेंगे तो ये हमारा प्यारा भारत है। तो राष्ट्रीय स्तर पर खेल दिवस मनाया जाता है। एक आप देखिए अंतरराष्ट्रीय, यानी कि सभी देशों में आपका खेल दिवस मनाया जाता है उस दिन को। और यह आप देखिए ये है हमारा प्यारा भारत। अगर हम लोग बात करें सबसे पहले राष्ट्रीय खेल दिवस के बारे में, तो आप सभी लोग जानते हैं कि 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं आप लोग। और ये दिन हॉकी के दिग्गज खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन के मौके पर उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए एक तरह से इसे मनाया जाता है। हॉकी के दिग्गज खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद आज यानी कि 29 अगस्त 2022 को 117वीं जयंती है उनकी। और हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले भारत के महान हॉकी खिलाड़ी का जन्म आप देखेंगे 29 अगस्त 1905 में वर्तमान प्रयागराज, जिसे पहले आप लोग इलाहाबाद के नाम से जानते थे, उत्तर प्रदेश में हुआ था। एक बार आप लोग उत्तर प्रदेश को देख लीजिए। आप सभी जानते हैं कि इसकी राजधानी लखनऊ है। और आपको बता दूं यहाँ विधानसभा में 403 सीटें देखने को मिलेंगी, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें देखने को मिलेंगी। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में देखें बिहार हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और केंद्र शासित प्रदेश नई दिल्ली से भी इसकी सीमा लगती है। सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा लगती है उत्तर प्रदेश की, ये भी आप लोग याद रखिएगा। लोकसभा, राज्यसभा, विधान परिषद, विधानसभा और विधान परिषद सब में ज्यादा है या सीटें सभी राज्यों में तुलना करें आप लोग। और इसीलिए आप देखते हैं कि राजनीति की दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण है आपका उत्तर प्रदेश।
और आपको मालूम होगा, अगर आप लोग प्रधानमंत्रियों की सूची देखे होंगे कि हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू भी उत्तर प्रदेश से निकल के आए हुए थे और मोदी साहब अभी वर्तमान में जो प्रधानमंत्री हैं, इनका संसदीय क्षेत्र बनारस है, लोकसभा क्षेत्र इनका बनारस है, वहां से चुनकर आते हैं। और आप देखेंगे कि अपनी बुनियादी शिक्षा प्राप्त करने के बाद उन्होंने 1922 में एक सैनिक के रूप में भारतीय से, सेना की सेवा की और आप देखेंगे वह एक सच्चे खिलाड़ी थे और हॉकी खेलने के लिए सूबेदार मेजर तिवारी से प्रेरित थे और ध्यानचंद ने उन्हीं की देखरेख में हॉकी खेलना शुरू किया। और हॉकी में उत्कृष्ट प्रदर्शन के कारण उन्होंने 1927 में लॉन्स नायक के रूप में नियुक्त किया गया और 1932 में नायक और 1936 में सूबेदार के रूप में पदोन्नति उनकी हुई। और इसी वर्ष उन्होंने भारतीय हॉकी टीम की कप्तानी की और लेफ्टिनेंट फिर कैप्टन बने और आखिर में मेजर के रूप में वो पदोन्नत किए गए। और आप लोगों को अगर इनकी स्टोरी की बात करें तो कहा जाता है ऐसा कि इन्होंने, आप देखिए कि जो पेड़ होते हैं ना गांव में, उसकी हॉकी बना के आप देखिए और कपड़े की बॉल बनाकर अपनी प्रैक्टिस शुरू की थी। तो आप समझ सकते हैं कहां से निकल के आए हुए थे। इनके पिता भी आप देखिए सेना में थे। और फिर आप देखेंगे कि उन्होंने 1928, 1932 और 1936 में भारत को तीन ओलंपिक स्वर्ण पदक दिलाए और उन्होंने यानी कि गोल्ड मेडल। उन्होंने 1936 के बर्लिन ओलंपिक फाइनल में जर्मनी पर भारत की आठ एक से जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और जिसमें आप देखेंगे वह है तीन गोल के साथ टॉप स्कोरर भी रहे थे। और 1928 में एम्स्टर्डम में ओलंपिक में 14 गोल करने वाले खिलाड़ी भी थे वो। और आप देखेंगे मेजर ध्यानचंद ने 1926 से लेकर 1948 तक अपने करियर में 400 से अधिक अंतर्राष्ट्रीय गोल किए और जब अपने पूरे करियर में लगभग आप देखेंगे 1000 गोल किए। ऐसे महान खिलाड़ी को श्रद्धांजलि देने के लिए भारत सरकार 2012 से उनके जन्मदिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मना रही है। तो पहली बार ये 2012 में मनाया गया था। और इस मान्यता से पहले उन्हें भारत सरकार द्वारा 1956 में भारत के तीसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। और उन्नीस सौ चौवन में आप सभी जानते हैं कि पद्म भूषण स्टार्ट हुआ था। और राजीव खेल रत्न का पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद रत्न कर दिया है, आप सभी को मालूम होगा। और अगर हम लोग देखें, ये तो आपकी कहानी हुई राष्ट्रीय खेल दिवस की, जो आपका 29 अगस्त को मनाया जाता है। अब आपके मन में एक और सवाल बचा हुआ है कि अंतरराष्ट्रीय इंटरनेशनल कब मनाया जाता है? तो 6 अप्रैल को, 6 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं और 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2014 में 6 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस घोषित किया था और पहली बार आप देखिए राष्ट्रीय स्तर का खेल दिवस कब मनाया गया था? 2012 में। और दुनिया के विभिन्न देशों ने इस दिन अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाने की अपील की थी। यहाँ संयुक्त राष्ट्र के बारे में बात हुई है और आप सभी जानते हैं कि चाहे आपके राष्ट्रीय स्तर के इस तरह के संगठन हो या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के संगठन हो, इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते रहते हैं। अगर हम लोग यूएन की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि संयुक्त राष्ट्र के नाम से इसे जानते हैं, यूनाइटेड नेशंस के नाम से आप लोग जानते हैं, यूएन के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी के संस्थापक सह आधुनिक ओलंपिक खेलों के जनक फ्रांसीसी इतिहासकार पेरे फेडे बेरोन डी को कुबर्टिन के प्रयास से 6 अप्रैल उन्नीस सौ छह अप्रैल अठारह सौ छियानवे को एथेंस में पहला आधुनिक ओलंपिक खेल शुरू हुआ था और इसलिए इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाने की बात होती है और 6 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इसके एक एक पॉइंट याद रखिएगा। अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे होंगे, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे होंगे, तो वनडे एग्जाम में पूछते रहते हैं और प्रीलिम्स में भी आते रहते हैं। और जब वनडे एग्जाम की बात होती है ना, तो फिर चाहे आपके सेंट्रल लेवल पर कई एग्जाम होते हैं, SSC, Bank, Railway, तमाम एग्जाम होते हैं। और स्टेट लेवल पर, राज्य स्तर पर आप देखते हैं शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, एसआई दरोगा की होती रहती हैं, या शिक्षक भर्तियां, और आप देखिए कि पोस्ट ऑफिस हो, पुलिस हो, कांस्टेबल की बात हो रही है, पटवारी हो, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं, तो उनमें भी पूछ लेता है।